बहुत उम्दा तस्वीरों के साथ हमने मीनू जी की रचनाएं सुनी, उसमें जाते हुए मजदूरों को देखा तो वो नज़ारा किसने नहीं देखा कि मजदूर तेरह सौ किलोमीटर दूर से अपने घर, अपने वतन जा रहे हैं। इस राजमार्ग पर कहीं दिखती न छाँव है,
इस राजमार्ग पर कहीं दिखती न छाँव है,
इस राज इस राजमार्ग पर कहीं दिखती न छाँव है, बस ये तो रहा सामने अपना ही गांव है।
हाय हाय हाय,
अभी मीलों दूर है, मीलों से चल के आ रहे हैं, लेकिन अपना घर तो लगता है ये रहा, ये रहा है।
हाय हाय हाय, वाह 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 वाह, क्या एहसास है, क्या एहसास को शब्द दिया आपने, वाह वाह वाह,
इस राजमार्ग पर कहीं दिखती न छाँव है, बस ये तो रहा सामने अपना ही गांव है। लगता है कि जे लगता है कि कालीन पर ही चल रहा हूं मैं, लगता है कि कालीन पर ही चल रहा हूं मैं, छाले नहीं है पाँव में, छालों में पाँव है।
अरे वाह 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 वाह, जरा जोरदार तालियों से इस शेर का स्वागत कीजिए। वाह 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 वाह,
इस राजमार्ग पर कहीं दिखती न छाँव है।
छाले
अभी हमारे दोस्त कह के गए थे कि मैयत पे भी जाना मजबूरी जैसा बन गया है, उसके क्या सियासी पहलू हैं, मैं नहीं उन पे जा रहा, लेकिन ऐसा मेरे साथ भी बीता, मैं नहीं मरा था।
छाले नहीं है पाँव में, हाय हाय, क्या मौत को मारा।
एक डॉक्टर मित्र हमारे
हम्म
असमय स्वर्ग से धारे,
हम्म,
कोरोना से मर गए। सांत्वना देने हम उनके घर गए, उनकी बिटिया नन्ही सी द्वार पर आई, हमें देख के मुस्कुराई। वो बहुत ही भोली नादान थी, जीवन और मृत्यु से अनजान थी। उसकी नन्ही सच्चाई दिल को लगी बेधने, बोली अंकल भगवान जी बीमार हैं ना, पापा गए हैं देखने।
हाय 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 हाय, अरे वाह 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 वाह, हाय हाय हाय, क्या कहने।
भगवान जी बीमार है ना, पापा गए हैं देखने। तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अपने वली साहब का और अपने कमाल भाई का। लेकिन इन दिनों सवाल यह है कि नैन हुए जलधारे क्यों? मैं अभी भी उनकी गज़लों में खोया हुआ हूँ, मोहतरमा बख्शी साहिबा की।
मीनू बख्शी,
नैन हुए जलधारे क्यों, कोई किसी को मारे क्यों? नैन हुए जलधारे क्यों, कोई किसी को मारे क्यों?
कोई किसी को मारे क्यों,
तुम इतने बेचारे क्यों और उनके वारे न्यारे क्यों?
वाह वाह
तुम इतने बेचारे क्यों, उनके वारे न्यारे क्यों।
उनके बारे
हम तो ऐसे कभी न थे, हम तो ऐसे कभी न थे, बदल गए हम सारे क्यों।
ऐसे कभी न थे, वाह वाह वाह,
हम तो ऐसे कभी न थे, बदल गए हम सारे क्यों। और जिनके रहते हिम्मत थी, ये आज की कड़वी सच्चाई है, जिनके रहते हिम्मत थी वे ही हिम्मत हारे क्यों।
हाय हाय हाय, वाह वाह वाह,
और दिल ही जिनके बहरे हैं, दिल ही जिनके बहरे हैं, <laughs> दिल से उन्हें पुकारे क्यों,
क्या गजल है, वाह, क्यों, वाह, दिल ही जिनके बहरे हैं, दिल से उन्हें
दिल से उन्हें पुकारे क्यों। और उनके लिए महल कोठी और तुझको ईंट और गारे क्यों,
क्या कहने, वाह,
उनके लिए महल कोठी तुझको ईंट और गारे क्यों। गंगा शीश झुकाए नहीं, सागर चरण पखारे क्यों। सहने की भी सीमा है, मिलते नहीं सहारे क्यों। आंखों के मीठे सपने बहकर हो गई खारे क्यों। रात में बादल धुंध धुआं, दिन में दिखते तारे क्यों।
क्यों, वाह वाह, रात में बादल धुंध धुआं, दिन में दिखते तारे क्यों।
रात में बादल धुंध धुआं,
बहुत बड़ा शेर है, बहुत बड़ा शेर है, वाह वाह,
दिन में दिखते तारे क्यों।
कम शब्दों में बड़ी बात, वाह वाह
और सन्नाटों से गूंज रहे गांव गली गलियारे क्यों।
वाह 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 शेख जी, वाह वाह वाह,
सन्नाटों से गूंज रहे गांव गली गलियारे क्यों। और बस यहां समाप्त कर देने में ही भलाई समझी कि गोरी से दर्पण पूछे, गोरी से दर्पण पूछे, कारे कान्हा प्यारे क्यों।
गोरी से दर्पण।